जानलेवा बीमारी केंसर के बारे में अब तक आपने यही सुना होगा कि यह बीमारी इंसानों को ही होती है लेकिन यहां आप यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि हजारों सालों पहले धर्ती पर मौजूर डाइनासोर को भी केंसर जैसी खतरनाग बीमारी होती थी डाइनसोर को लेकर पहली बार एक रिसर्च में यह साबित हुआ है कि डाइनसोर को भी कैंसर होता था 7.6 करोल साल पुराने डाइनसोर के जिस हड़ी को फ्रेक्चर समझा जा रहा था उसमें मेलिगनेंट कैंसर की पूष्टी हुई है यह हड़ी 1989 में कनाडा के अलबल्टा प्रांट में सेट्रोसोरस नामक एक स्टिंग वाले डाइनसोर के जिवासे के तोर पर मिली थी विशेशग्यों ने सुरू में इस हड़ी के बारे में माना के हड़ी में एक फ्रेक्चर हुआ था जो ठीक हो गया था लेकिन अभी हाली में हुए परिशन के मुताबिक एक माइक्रोस्कोप के तहत और उच तकनीकियों का इस्तेमाल करते हुए जैसे कि उच्छ रिजोलूशन टोमोग्राफी से खुलासा हुए कि हड़ी पर एक सेप क्याकार की गाठ थी जो वास्तों में एक कैंसर ट्यूमल था कनाडा के सोधकलताओं ने विज्ञानिक पत्री का दलेसेंट ओनुकलोजी के अगस्त अंक में प्रकासिते कध्यन में दावा किया है कि उन्होंने डैनासोर में कैंसर के पहले मामले की खोज कर ली है इस सोध के मुताबिक सेट्रोसौरस डैनासोर की हड़ी में जो विक्रिती नजरा रही थी वो असल में ओस्त्रियो सारकोमा के कारण हुई थी ओस्त्रियो सारकोमा हड़ी का एडवांस कैंसर माना जाता है कनाड़ा के टोरंटो इस्थित रोयल ओटेरियो म्यूजियम के जिवासे विज्ञानी डेविड इवान्स के अनुसार डैनसूर की यह हड़ी 6 मीटर लंबी है जो केर्टेसियस काल की है उस समय चार पैर वाले सकाहारी डैनसूर हुआ करते थे डैनसूर की यह जो हड़ी मिली है वह उसके पिछले पैर की है इस हड़ी में जो टूमर मिला है वह सेव के अकाल से भी बड़ा केंसर का टूमर है जो एडवांस स्टेज का है सोध करता यह देखकर हैरान है कि यह केंसर लाखों साल पहले मौजूद था और अभी भी मौजूद है हाला कि सोध करताओं का यह भी मानना है कि यह केंसर नहीं था जिसने डाइनसोर को माल दिया था लेकिन डाइनसोर की मौत भले ही केंसर से ना हुई हो लेकिन उसके चलने फिरने की छमता पर बहुत गहरा असर पड़ा होगा इस सोध की नतीजे बताते हैं कि केंसर कोई नई बिमारी नहीं है इससे चुड़े कॉम्प्लिकेशन्स जानवरों में भी पार जाते रहे हैं साथ ही इस सध्यन में जो बाते सामने आई है उसके अनुसार डाइनसोर में ऐसी कई बिमारिया होई होगी जो आमतोर पर इंसान और दूसरे जानवरों में होती है जैसे केंसर ये इस धर्ती पर दूसरे जानवरों की तरह रहते थे और इन्होंने भी हादूसों और बिमार झाल झाल